आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आपके सामने अगर कोई बेहोश हो गया तो आप क्या कर सकते हैं। मान लीजिए आप सड़क में चलते समय आपके सामने कोई बेहोश हो गया तो आप क्या कर सकते हैं, और किसी जगह पे कोई बेहोश हो गया तो आप क्या कर सकते हैं, उसके बारे में हम जानेंगे। तो अब आप पेशेंट को कैसे होश में लाएंगे उसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, पूरी जानकारी पाने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखें। आप अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर से एक लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। तो हम पहले जान लेते हैं व्यक्ति बेहोश क्यों होता है। वो खाना नहीं खाया होता है, बहुत कमज़ोरी होने के वजह से बेहोश हो जाता है, और एक पेशेंट के अंदर ब्लड बहुत कम होने के कारण से वो उस, उस कारण से भी बेहोश हो सकता है, मतलब कि खून की कमी के कारण से भी बेहोश हो सकता है। आपको पहले व्यक्ति को चेक कर लेना होगा उस होश में है या नहीं। हाथ गाल पे हाथ मार के आप चेक कर सकते हैं वो होश में है या नहीं। उसके बाद व्यक्ति कुछ भी रिएक्शन नहीं करने से आप उसका पल्स चेक करेंगे, जैसे कि हाथ में किया जाता है और गर्दन के पास किया जाता है। वहाँ पे आप चेक करेंगे उसका हार्ट बीट चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो फ्रेंड्स, हार्ट बीट चल रहा है तो कोई भी डरने की बात नहीं है। उस समय क्या-क्या नहीं करना चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। पेशेंट को पानी नहीं देना होता है, पानी पीने के लिए कभी भी मत देना है, क्योंकि उस समय पेशेंट का जान भी जा सकता है। उसके वजह से कभी भी पेशेंट बेहोश होने के टाइम पे कभी भी पानी मत देना। उसके बाद पेशेंट के हाथ पैर को नहीं रगड़ना होता है, ठीक है। तो अभी हम जान लेते हैं उस टाइम क्या किया जाता है। पेशेंट जो लेटा हुआ होता है उसका पैर को उठा लेना होता है, ठीक है। पैर को उठा लेना होता है। उसके बाद पेशेंट एक दो मिनट में होश में आ जाएगा। उससे भी नहीं आने से आप क्या करेंगे मैं आपको बोलता हूँ। उससे भी पेशेंट होश में नहीं आने से आप पेशेंट का जो पैर होता है उसके पीछे के तरफ जो वाइट कलर होता है उसको दबाना होता है। उस, उस जगह पे एक्यूट, एक्यूट प्रेशर पॉइंट रहता है। उससे भी नहीं आने से जो हमारा लिप और नाक होता है उसके बीच में दबाने से पेशेंट होश में आ जाएगा। एक मिनट के अंदर पेशेंट ज़रूर से होश में आ जाएगा। उसको घुमाना होता है फ्रेंड्स एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज, जोर से दबा के घुमाना होता है हाथ को। उसके बाद पेशेंट होश में आ जाने से आप ज़रूर से पेशेंट को हॉस्पिटल रेफर करें। Thank you for watching.